नमस्कार सर्वोदे टीवी में आपका स्वागत है खबरों के इस दौर में आपके साथ मैं हूँ दीपा सिंग आइवलेटिन की शुवात करते हैं कुछ खास खबरों के साथ पलवल जिला स्वास्त विभाग द्वारा आज आर्या नगर स्तित हनुमान मंदिर में जिला रेट को सोसाईटी एवं श्री वैश्य अगरवाल सभा के सहित्व तत्वाधान में एक वैक्सिनेशन सिवीर का आयोजन किया गया शिविर में मुके अतीथी के रूप में चिकिस्सा अधिकारी डॉक्टर ब्रहमदीप सिंग ने शिरकत की श्री वैश्य अगरवाल सभा के अध्याक्ष ओंपरकाश गुपता ने बताया कि स्वास्ते विभा के गाइडलाइन के अनुसार शोचल डिस्टेंसिंग का विशेज ध्यान रखते हुए वैक्सिनेशन सिविर का आयोजन किया गया है जिसमें 18 वर्ष की आयोज से उपर के लोगों को वैक्सिन लगाई जा रही है उन्होंने बताया कि वैक्सिन ही एक मात्र जरिया है कोरोना की महमारी को हराने के लिए इसलिए सभी को वैक्सिन लगवानी चाहिए उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि सभी कोरोना जैसे महमारी को ध्यान में रखते हुए कम से कम अपने घरों से बाहर निकलें, मास्क का प्रियोग करें, सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें वा बार बार अपने हाथों को साबुन से धोएं जैसे जैसे धीरे धीरे आ रही है, कोई तसली से कराएं, और सब वैक्सिजन कराएं, यही एक उपा है, और अपनी धूरी बना के रखें हैं, आपने बार बार में अपने सावन से हाथ दोखें हैं। इसमें हमारी कोसिस है कि कोई भी वैक्सिनेशन केम्प में आए और भीड में गैदरिंग करके कहीं कोविड पॉजिटिव ना हो जाए। उसके चलते अपना केम्प के अंदर एक व्यवस्था बनाई गई है कि थोड़ा सारी विक्दूरी बनाएं, साथ ही साथ उनको रेड अपील है कि जब भी आप किसी भी भीडवाड वाले लाके में जाएं, तो किर्पया दूरी बनाके रखें, मास्को प्रोपर अपना लगा के रखें, ताकि हम संक्रमन से बचे लिए। जा नामे जी आपका, वेक्सिन लगवाई है आपको, जी मैंने पहली डोज लगवाई है आज, कोवी शील्ड की और इसको लगवाने से बहुत ही फायदा होता है, यह हमारे सरी की जो अम्मिनिटी पावार है उसको बढ़ाती है, और कोरोना से लड़ने की छमता बढ़ाती क्या अपील करना चाहोगे आप और लोगों से बहुत है, मैं सभी से अपील करना चाहूँ कि यह वैक्सिन जरूर लगवाई है, जब हमारे देश इस महमारी से लड़ सकता है, इसी तर एक कोई परिशानी नहीं है, मेरे परिवार के सभी से वैक्सिन लगवाई है, सभी को धारह साथ से अपली इतनी भी मारे देश के नागरी के सभी को लगवाई है।